नमस्कार दोस्तों, इस Study with Happiness में आप सभी का स्वागत है और दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि उत्तरप्रदेश लोग से वो आयोग ने अपने प्रशनों के लेविल को कितना बढ़ा दिया है दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिये वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक कर सकते हैं दोस्तों परिक्षा होई खंड सिक्षा अधिकारी की और दोस्तों इस परिक्षा में GS के कुछ ऐसे प्रशना है जिने अभ्यारती पढ़ती ही नहीं थे मतलब इस तरीके से कभी सोचा ही नहीं था कि इतना डीप भी कोई जा सकता है दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हर परिक्षा में सूचकांग से जो इंडेक्स होता है उससे समंदित कोशन आता ही आता है मगर दोस्तों इस प्रेशन को एक नेक्स टेविल पे ले गया है इस बार उत्तर प्रदेश लोग से वायूग आप देखेंगे अकसर अभ्यारती जो जाद करते हैं इसकी फर्स्ट रैंकिंग और भारत की रैंकिंग मगर इस बार जो कोशन पूछा गया है उसमें आपका ये पूछा गया था है कि निमलिकित में से कौन सा सुमेलित नहीं है यानि कि आपको सुरबात के 3-4 पता होना चाहिए लास्ट का भी पता होना चाहिए और भारत की क्या रैंकिंग है ये भी पता होना चाहिए तब ही आप ऐसे प्रशन को क्रैक कर पाएंगे दोस्तों वैसे जो टफ कोशन होते हैं वो मेरिट पे इतना एफेक्ट नहीं लिए कि आपको मेरिट में एक एज मिल जाती है एक बड़त मिल जाती है तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है आगामी परिक्षाओं के लिए कि UPPSC किस लेविल तक और पूछ सकता है अब देखिए दोस्तों जैसे कि यह वाला प्रशन है सासक से रिलेटेड जैसे प्राच चंद्रगुप्त या कुमारगुप्त प्रथम की रानिया कौन सी थी यह बहुत कम अभ्यारती उन्हें पढ़ा होगा समद्रुप्त के बारे में भारत का नेपोलियन पढ़ा है बहुत सारी चीजें समद्रुप्त के बारे में पढ़ी होंगी मगर उनकी रानी कौन थी यह बहुत कम history के जो आप भ्यारती होंगे वो तो हो सकता है कि जिन्होंने BA history से किया हो वो बता पाएं मगर जो general study कर रहे होंगे आप भ्यारती जो बहुत कम ऐसे होंगे जो कि इससे related साही answer दे पाएं फिर दोस्तों यहां पर आप देखेंगे कि एक सूची 1 सूची 2 को connect करना था यहां पर भी बहुत सारे कुछ vocabulary ऐसी हैं जो लोगोंने पहले सुनी ही ना हो तैयारी करने वालों में है न तो अब जो है जो भी उत्तरप्रदेश लोग सिवायों की परिक्षाएं होनी है उनके लिए अब आपको अपना GS का जो level है वो थोड़ा सा और अप करना पड़ेग तो इनके बारे में बहुत कम ही लोग जानते होंगे ऐसा नहीं है कि कोई ना जानता हो और इसमें भी match matching आ गई थी और इस तरीके का था कि उसे सही कर पाना इतना आसान नहीं था तो आप देख रहे हैं कि किस level तक के question पूछे जा रहे हैं और आपको भी आप अपना जो level है परिछाओं को लेकर उतना ही increase करना पड़ेगा ठीक है दोस्तों तो यह वीडियो पसंद आया हो तो आप like कर सकते हैं चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर सकते हैं जल्द मिलेंगे दोस्तों हम next वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत